दोस्तों रुमस्कार आप देखरें क्रिकेट इंडिया और डिली क्रिकेट के एक और ने एपिसोड में आप सभी लोगों का श्वागत है अज तारीक हो चुके 29 अक्टूबर 2022 और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अज दिन बरकी क्रिकेट से जुड़ी सभी टोप खबरों के बारे में जहां पर एक तरफ साल 2022 का सबसे बड़ा टूर्णामेंट यानि ICC Manchester 20 World Cup 2022 में टीम इंडिया के अगले महा मुकाबले के शिरुवात से पहले आप सभी भारते क्रिकेट फैंस के लिए दो तीन बड़ी बड़ी खबरे ब्रेकिंग निज निकल करा रही है वही दूसरी तरफ Tata IPL 2023 के लिए डेली कैपिटल्स की टीम ने अपने रिलीज ब्लेड की लिस्ट को ओफीशिल जारी कर दिया है और उसके अलावा भी यहाँ पर केट से जुड़ी हुई काफी सारी बड़ी बड़ी खबरे निकल करा रही है पर इस वीडियो में हम इन सभी खबरों को वन बाई वन पूरी तरह से एनलेसिस करने वाले है इसलिए आप इस वीडियो काम तक जरूर देखते रहिए इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए केट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबा देना तो जलिए बिना समय गवाई फटा पड़ हम बात करते हैं दिन बर की केट से जुड़ी सभी टोप खबरों की तो पहली और सबसे बड़ी खबर निकल करा रही है साल 2022 का सबसे बड़ा टूर्णामेंट यानि ICC Match T20 World Cup 2022 को लेकर तो फिलाल वो श्टेले में खेला जा रहा है सूपर 12 फोर्मेट के फिलाल महा मुकाबले खेले जा रही है लेकिन दोस्तो आज की तारिख में T20 World Cup 2022 के रिगार्डिंग तीन चार बड़ी बड़ी खबरे ब्रेकिंग न्यूद सभी भारतिक गेट फैंस के लिए निकल करा रही है चली बात कर लेते हैं सभी अपडेट्स की तो फर्स्ट अपडेट निकल करा रहा है T20 World Cup 2022 की पोइंट स्टेबल को लेकर जहाँ पर वही आपको पता है कि कल दो मैच होने थे गुरूप बड़ी दो मैच होने थे और दोनों के दोनों महाम काबले बारिस में दुल गए जिहां दोनों के दोनों मैच बिना टोस के ही अबंडन करने पड़े जिसके चलते चारो टीमों को यहाँ पर एक एक पॉस्ट विलार यहां पर जो गुरूप एगी पॉस्टेबल है पूरी तरह से बदल चोकिएज हाँ गुरूप एगी पॉस्टेबल को आग सभी लोग स्क्रिन पर बेल्कुल क्लीन नायन कलियरली देख पारेंगे जापर भाई काफी सारे बड़े बड़े उलट फेर हमें देखने को मिल रहे हैं अफगनिस्तान की टीम भाई कई न कई बहुती बड़ी मुसीबत में आपर फस्ट चोकी है टोपर आपकी न्युजी लैंड की टीम हो लेकिन दोस्तों पूरे स को रहा है उसके बाद नीधर लैंड को रहा है और अब सभी की निगाई टीम इंड़ा के अगले महा मुकाबले पर है जहां पर भारतिय टीम अपना अगला महा मुकाबला 30 अक्टूबर को भारतिय समय अनुसार सामके शाड़े चार बजे से जहां टाइमिंग यहां पर सबसे बड़ा चेंज हमें ऊपनिंग पेर में देखने को मिल सकता है सोरसी जैसा क्लेम करेंगी वाई के आल राउन को इस महा मुकाबले से रेष्ट पर रखा जा सकता है उनकी जिगा पर फ्लेइंग पन्त को शामिल कीया जा सकता है वह एक बदलावें बोलिंग डिपाटम में देखने को मिल सकता है जहाँ पर युजवेंदर चहल को फिर से प्लेइंग लावन में शामिल किया जा सकता है दोनों में से किसी एक सब्सक्राइब करें पर क्लीन और पर इसे प्लेइंग लेवन उने अगले अपडेट की तो अपडेट निकल करा रहा है पाकिस्तान की टीम को लेकर जहां पर पाकिस्तान की टीम ने दो महामकाबले खेल लिये हैं दोनों इमामकाबलों में इस टीम को हरा हार का सामना करना पड़ा है पहले भारत के खिलाफ आरे फिर इनको जिन बाववे ने हर करें भारतिय टीम अपने बच्चे में सभी महा मुकाबले में जीत दर्ज करें उसके बाद साउथ अफ्रीक और दोनों टीमें दो-दो मैच्च यहां पर हार जायते हैं भारत और पाकिस्तान दोनों टीमें सेमी फाइनल्स में केलिफाई कर जाएगी लेकिन दोस्तों आपको चैनल पर ही देखने को मिलने वाला है उसके अदम बात करते हैं अगली खबर की तो यह खबर निकल कर आ रही है केट का महासंग्राम यानि टाटा IPL 2023 को लेकर यहां बड़ी खबर है ब्रेकिंग नुज है जहां पर वई आपको ओल्डेडी पता है कि 16 दिसंबर को भारतिय स मैं अनुसार शाब के तीन वजेशे हमें बेंगलूरू में IPL की उक्षांस देखने को मिले वाला कि उक्षां की वेन्यू को लेकर अभी विशा स्पैंज आ रहे कुछ सोर्सी जैसा क्लेम करेंगे वई टर्की में हमें अब की बार उक्षांस देखने को मिलेंगे लेकिन द BCCI ने यह confirm कर देगी 1st week of December 2022 में सभी टीमों के released and retained खिलाडों की पूरी लिस्ट यहां पर सभी फ्रेंचाईजों को BCCI को शोबनेगर जैसे यहां पर यह पूरी की पूरी लिस्ट आ जाती है तो update आपको सबसे पहले अपने चैनल पर ही देखने को मिलने वाला है उसके गाडिंग है और यहां खबर निकल करा रही है डेली कैपिटल्स की टीम को लेकर जिया तीन बड़े खिलाडों के नाम निकल करा रहे जिनको डेली कैपिटल्स की टीम definitely IPL 2023 की निलामी से पहले अपने स्क्वेड से बिल्कुल पूरी तरह से रूल डाउट करने वाले अपने स्क्वेड से रिलीज करके अपने पर्स बैलेंस को बढ़ाना चाहती है बात कर देखले अपडेट के तो अपडेट निकल कर आ रहा है एसीन क्रिकेट का सबसे बड़ा टूर्णामेंट यानि एसीन क्रिकेट को लेकर जहां पर होस्टिंग के ओपर फिलाल बहुती बड़ा सस्पेश बनाओ है पाकिस्तान में एसीन कप नहीं होगा एसीसी ने बोल दिया लेकिन इसके बड़ा सबसे बड़ा शवाल क्या खिर कहां पर होगा एसीन क्रिकेट काउंसिल के मिटिंग तो दोस्तों जो लिटेश्ट अपडेट के मताभी कैसा बताया जा रहा है कि यहां सस्पेश्ट पर दो नौब्बर को एक बहुती बड़े मिटिंग होने वाली जिस मिटिंग के बाद इसे कपके अपके बहुती बड़ा डि सबने के देखने को मिल सकता है और घशाए मंवेजे की बनांस्पमेंट की जा सकती है घ़ा सब्सजिलंग अनुटर सिदर किया जा रहे जहां पर आपके UAE का नाम आपके स्री लंटागा नाम है बंगलादेश का नाम है भारत में नहीं होगा यह कन्फर्म हो चुका है न्यूटरल वेन्यू पर हमें देखने को लेगा लेकिन ज्यादा सांसे यहां पर UAE के नजर आ रहे है उसके आदे बात करते हैं अगली खबर की तो यह खबर निकल कर आ रहे है वूमेंस आई पील 2023 को लेकर जहां बेशी सिया इनने अनौसमेंट कर दी साल 2030 की शुरुवात में हमें वूमेंस आई पेल का इन्नेकुरल सीजन यानी फर्स्ट सीजन देखने को मिलने वाला है सबी डिटेल्स रिवील हो चुगी है पांच टी में पार्टिसिपेट करने वाली है बीस मैच होने वाली है और वही हमें यहां पर जनूवरी 2023 में टू आई जा रहे कि चो बीस नोवंबर को यहां पर टीमों की नुलावे होगी जिसके बाद वही सभी टीमें यहां पर बिकने वाली है तो दोस्तों यह आज दिन वर्की उर्केट से जुड़ी सभी टोफ खबरे इन सभी खबर गर आपकी क्या ओपीनियन सभी कमेंट बुक्स म जरूर देना अपनी राइख फिलाल के स्वीड़ों वास इतना ही जड़ा इन्फोर्मेशन के लिए भी सब्सक्राइब करकेट इंडिया थेंक्स फॉर वर्चिंग